सब्सक्राइब तरिए डिजिटल चर्चा चैनल को और दोस्तो बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेकनलोजिकल अपडेट और वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमश्कार दोस्तो बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके और हमारे चैनल डिजिटल चर्चा पर दोस्तो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि अगर आप इंडिया में हैं तो आपको बिटकोईन कैसे लेने हैं तो आप ये लाल सब्सक्राइब के बटन पे क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और ये बेल का आइकन जो है ये क्लिक कर दे ताकि आपको हमारे चैनल की सारी नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले आपको जाना होगा Google Play Store के उपर जैसे ही आप Google Play Store पे जाएंगे आपको वहाँ पे सर्च करना है ZEP पे Z-E-B-P-A-Y दोस्तो जैसे ही आप ZEP पे सर्च करते हैं तो ZEP पे Bitcoin Wallet India नाम से आपको एक एप मिल जाएगी ऐसा zebra जैसा उसका icon है blue रंग का उसके नीचे दोस्तो आप देखेंगे ZEP IT Service Private Limited लिखावा होगा तो दोस्तो ZEP पे आप जो है वो download हो चुकी है हमारे mobile में अब हम इसको open करके आपको पूरा बताते हैं कैसे आपको क्या चीज़े करनी है कैसे Bitcoin खरीदने है कैसे Bitcoin की rate बढ़ने पर उसको आपको बेचना है दोस्तो ZEP पे आपका एक link मैंने description में भी दिया है और मैं आपको यह कहूँगा कि आप description के link से इसको install कर सकते हैं अगर आप उसको install करते है description के link से तो आपको one bit जो है वो free में मिल जाएगा मतलब आपको दोस्तो रुपे के जो Bitcoin है वो आपको free में मिल जाएगा तो दोस्तो आप description से ZEP पे आपको install कर ले दोस्तो आपको ZEP पे आपको open कर लेना है ZEP पे open होने के बाद में कुछ इस तरह से दिखता है buy sell bitcoins next करेंगे तो यह बोल रहा है account verification होएगा आपका उसके बाद में दोस्तो यह बोल रहा है कि आपको यहाँ पे Bitcoin से रुपे में convert करना होता है तो आप यहाँ से कर सकते है आप इससे recharge कर सकते हैं vouchers खरीद सकते हैं और DTH के recharge airtime talktime भी डलवा सकते हैं आप दोस्तो अपने friends को इस app के तुरू bitcoin भेज भी सकते हैं और उनसे bitcoin मंगा भी सकते हैं दोस्तो zap पे app जब आप install कर लेंगे तो उसके बाद में आपको अपना account number जो है वो verify करना होगा तो आप अपने mobile number के तुरू अपने account को verify करेंगे हम यहाँ पे अपना mobile number डालके अभी login कर देते हैं हमने पहले से इसको verify कर रखा है पर जब आप इसको करेंगे तो आपको अपना pen card का एक photo अपने bank account number और details इस app में डालनी होंगी उसका reason यह है कि क्योंकि आप इससे earning करेंगे bitcoin की आप यहाँ से पैसा कमाएंगे तो आपकी income हो जाएगा तो आपको जो है अपना pen card से इसको verify करना पड़ेगा ताकि जब government income tax returns फाइल करेंगे आप तो आपको helpful रहेगा साथ में दोस्तो account details इसलिए चाहिए होगी bank की क्योंकि आप जब account details यहाँ पर देंगे तो आप अपने account से इसमें पैसा transfer कर सकते हैं जब भी आप पैसे कमाएंगे bitcoin से और आप जब अपने account में transfer करेंगे इसको वापिस तो यह same account number पे ही पैसे transfer कर देगा मैं यहाँ पर आपको यह password इसलिए है कि मान दीजिए आपका phone कोई और यूस कर रहा है और आप जब पे पे ट्रेडिंग कर रहे हैं तो वो ट्रेडिंग का जो आपका transfer और चीज़े है वो कोई और access नहीं कर पाए तो आप इसका एक अलग lock का code बना सकते हैं मैं यहाँ पर अभी आपके लिए 5555 डाल देता हूं तो आप देख सकते हैं दोस्तो अब यह पूचरा है कि मैं fingerprint lock लगाना चाता हूं मैं उसको भी okay कर देता हूं मैंने fingerprint भी अपना recognize कर दिया है दोस्तो यहाँ देख सकते हैं आप Zepay के account की detail आगई है दोस्तो आप देख सकते हैं मेरे पास में 0.605 bits है अभी और दोस्तो जब आप इसको buy पे click करेंगे और आप मान लीजिए 10,000 रुपे के bits खरीदना bitcoin खरीदना चाते हैं तो आप जब 10,000 रुपे यहाँ पे डालेंगे तो यह आपको बताएगा कि 10,000 रुपे में कितने bits आपको मिल जाएंगे current rate के हिसाब से ऐसी दोस्तो अगर आप sell करना चाते है तो आप मान लीजिए आपके पास में 0.5 bits है तो आप यहाँ पे 0.5 जब डालेंगे तो यह आपको बताएगा कि 0.5 में आपको कितने रुपे मिल जाएंगे दोस्तो आपको इस आप के अंदर एक अच्छी चीज यह है कि इस आपके जो users हैं उनके हिसाब से आपको यहाँ पे trend भी दिखता है कि लोग buy कर रहे है कि आपका क्या trend रहा है जैसे आपके free bitcoin कितने हैं आपने कितने bitcoin purchase करेंगे जैसे आप देख सकते हैं दो दिन पहले मैंने 10,000 रुपे के bitcoin जो है purchase करे थे दोस्तों यह plus का icon जब आप click करते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़े यहाँ पे देखने को मिल जाती है account पर जब आप click करेंगे तो आपको detail मिल जाएगी कि कैसे आप अपने account में पैसे डाले आप sell और buy bitcoin कर सकते हैं आप trade कर सकते हैं आप यहाँ से voucher खरीद सकते हैं आप mobile recharge कर सकते हैं आप send और receive कर सकते हैं bitcoins को दोस्तों यहां से आप click करके देख सकते हैं आप कितना amount अपने account में डालना चाहते हैं वो आप डाल करके यहां से bank deposit कर सकते हैं और साथ में दोस्तों एक option है withdrawal का तो आप यहां से देख सकते हैं कि आप अपने कितना amount डाल करके यहां से पैसे withdraw करना चाहते हैं बैंक अकाउंट के अंदर। आप देख सकते हैं, starting में हमने जो bank account दिया था, वो ही bank account का number यहाँ पे reflect हो रहा है और जब मैं withdraw करूँगा peso को तो वो इसी bank account number में चला जाएगा। दोस्टो जब आप यहां right side में जो 3 dots बने वे आ रहे हैं इस पर जब click करेंगे सबसे उपर तो आपको यहाँ पर settings मिल जाएगी दोस्तों जैसे ही settings पर आप जाते हैं तो आप देख सकते हैं कि आप bits को किस unit में देखना चाते हैं bits में देखना चाते हैं या BTC में देखना चाते हैं साथ में आप अपने pin code को change कर सकते हैं आप pin lock लगा सकते हैं आप अपने fingerprint को यहाँ पर change कर सकते हैं आप notification यहाँ पर पास सकते हैं notification आप change कर सकते हैं कि मानलो 200 रुपे का 200 रुपे का change आए तब आपको notification आए या आप 500 रुपे पर या 1000 या 1500 रुपे पर आप notification चाहते हैं तो हम generally इसको 200 ही रखते हैं 200-200 के असपास ताकि हमार को जल्दी से जल्दी जो changes हो रहे है bitcoin के अंदर उसकी notification आती रहे दोस्तो आप अभी भी मैं आपको बोल रहा हूँ आप नीचे description के अगर link से bitcoin purchase करेंगे तो आपको यहाँ पर free में bitcoins मिल जाएंगे कुछ और आप उन bitcoins को wait करके पैसे भी ले सकते हैं या फिर आप उस bitcoin को अपने account में पड़े रहने दे सकते हैं आप wait कर सकते हैं कि कब इसका rate बढ़ेगा और कब आप इसको sell करेंगे दोस्तो bitcoin में आपको trade करना चाहिएं बिल्कुल करना चाहिएं आप market में जैसे जैसे rate बढ़ेगी आप bitcoin को अपने sell कर सकते हैं एक x amount पर आप ले लेंगे मान लीज़े आपने 1,85,000 रुपे लिया और जैसे ही उसकी 2,00,000 की rate होती है तो आप बेच देंगे उसको तो आपको 15,000 रुपे का profit मिल जाएगा अभी जो आप देख सकते हैं यहाँ पे तो बहुत सारे लोग हैं जो सिर्फ bitcoin परचेस करे जा रहे हैं दोस्तो एक app का बहुत अच्छा feature और है कि आप यहाँ पे trade कर सकते हैं bitcoin को अपने rate के साब से अब जैसा कि दोस्तो आप यहाँ देख सकते हैं 1,85,307 का rate चल रहा है bit का buy करने का अब मान लीजे दोस्तो मैं यहाँ अपनी rate लगा देता हूँ कि मान लीजे 1,84,000 का जब bitcoin होएगा तब मैं उसको purchase करना चाता हूँ और मैं amount डाल देता हूँ कि मैं 20,000 रुपे के bitcoin को purchase करना चाता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं जो bitcoin की bid है वो आचुकी है कि आप 0.108 bits जो हैं वो खरीद पाएंगे अब इसको confirm करना है आपको जैसे ही आप bid को confirm करेंगे आपको यह fingerprint lock के लिए पूछेगा और आपके code के बारे में पूछेगा अब आप देख सकते हैं यहाँ आपका जो order है वो accept हो चुका है और execute हो जाएगा जैसे ही यह same match करेगा दोस्तो आप यहाँ नीचे देख सकते हैं bid जो है वो लग चुकी है 1,84,000 के rate पे और मैं 20,000 का खरीदना चाता हूँ तो वो मैं यहाँ से order place कर सकता हूँ इसको आप चाहें तो cancel भी कर सकते हैं यह cancel पे click करके और आप यहाँ पे कर दीजिए yes you want to cancel the order तो दोस्तो इस तरह से bitcoin की trading होती है bitcoin की trading आप ऐसे कर सकते हैं और bitcoin की trading के लिए Zepay इंडिया में अभी best app है जिसको आप use कर सकते हैं तो दोस्तो आप Zepay का use करिए bitcoin को use करिए और साथ में अगर आपका कोई question है तो आप नीचे comment box में करिए आप bitcoin की जो app install करेंगे वो नीचे description में जो link दिया है उसी से install करें ताकि आपको free में bits मिल जाएं वहां से साथ में दोस्तों इस वीडियो को please please like करें share करें ताकि जादा से जादा लोगों को इसके बार में पता चल सके